हेलो दोस्तों दोस्तों आपके अपने चैनल Classroom With Aditya में एक बार आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों ये जनरल साइंस फिजिक्स का वीडियो है। टॉपिक है मापन, मात्रक और विमाएँ, मेजरमेंट यूनिट एंड डायमेंशंस। दोस्तों ये मापन जो टॉपिक है इसका ये पहला वीडियो है और कई वीडियो आपको इसके और मिलेंगे, पूरा टॉपिक कवर किया गया है। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करेंगे। दोस्तों वन लाइनर के रूप में है, लेकिन आपसे उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को अब तक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया तो ऐसा जरूर करें और राइट साइड का बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि नए वीडियो अपलोड होने पे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों देखिए, इसमें पहला पॉइंट है वस्तुओं के परिमाणात्मक ज्ञान के लिए आवश्यक होता है मापन। तो जो मेजरमेंट होता है वो परिमाणात्मक ज्ञान के लिए आवश्यक होता है, उसको कहा जाता है मापन। ठीक, याद रखिएगा, मेजरमेंट कहा जाता है उसके उसे। देखिए दोस्तों, इसमें अगला पॉइंट है कि वे राशियाँ जिनका प्रत्यक्ष रूप से मापन किया जा सकता है, वही भौतिक राशियाँ जिनका प्रत्यक्ष रूप से मापन किया जा सकता है भौतिक राशियाँ कहलाती हैं। ठीक है, याद रखिएगा, भौतिक राशियों का प्रत्यक्ष रूप से मापन किया जा सकता है जिसे हम अनुभव कर सकते हैं अपनी ज्ञानेंद्रियों के द्वारा, यानी कि सेंसरी ऑर्गन के थ्रू। ठीक, याद रखिएगा। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या है, प्रत्येक राशि की माप को व्यक्त करने के लिए उस राशि की एक निश्चित मात्रा की मात्रा को मानक मानते हैं, यह कहलाता है मात्रक यानी कि यूनिट। प्रत्येक जो भौतिक राशि होती है उसकी माप करने के लिए उस राशि की एक निश्चित मात्रा को मानक मान लिया जाता है, स्टैंडर्ड मान लिया जाता है, और ये जो है मात्रक यानी कि यूनिट कहलाता है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या है, अगला पॉइंट है कि किसी भौतिक राशि की इसके मात्रक से तुलना करने करना कहलाता है मापन। तो मेजरमेंट क्या है, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी है उसकी जब उसके यूनिट से उसका कंपेयर किया जाता है तो ये क्या कहलाता है, मापन कहलाता है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या है, अगला पॉइंट कह रहा है एक दूसरे से स्वतंत्र भौतिक राशि कहलाती है मूल राशि। तो एक दूसरे से जो सेपरेट और आइसोलेट जो राशियाँ होती हैं, क्वांटिटीज़ होती हैं, उनको कहा जाता है मूल राशि यानी कि फंडामेंटल क्वांटिटीज़। ठीक, याद रखिएगा। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, मूल राशियों की माप को व्यक्त करने के लिए मूल उपयोग में लाए जाने वाले मात्रक कहलाते हैं मूल मात्रक। ठीक, तो जो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ होती हैं उनको रिप्रेजेंट करने के लिए जिन यूनिट्स का इस्तेमाल करते हैं उनको क्या कहते हैं, मूल मात्रक यानी कि फंडामेंटल यूनिट्स। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, अगला पॉइंट कह रहा है मूल राशियों की संख्या होती है यानी कि फंडामेंटल क्वांटिटीज़ के नंबर्स होते हैं सेवन। अगला पॉइंट है दोस्तों कि मूल मात्रकों की संख्या होती है, मूल मात्रकों यानी कि फंडामेंटल यूनिट्स की भी नंबर्स होते हैं सेवन। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, अगला पॉइंट कह रहा है कि लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, ज्योति तीव्रता यानी कि ल्यूमिनस इंटेंसिटी, विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करंट, पदार्थ की मात्रा, ठीक, ये सब क्या है, मूल राशियां हैं, फंडामेंटल क्वांटिटीज़ हैं फिजिक्स में। ठीक, याद रखिएगा। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या है, metre, kilogram, second, kelvin, candela, ampere, mole, ये सब क्या है, मूल मात्रक हैं यानी कि फंडामेंटल यूनिट्स हैं जो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक, याद रखिएगा। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या कह रहा है। अगला पॉइंट कह रहा है संपूरक या पूरक राशियाँ हैं। तो संपूरक और पूरक राशियाँ कोण यानी कि एंगल और घन कोण यानी कि सॉलिड एंगल संपूरक या पूरक राशियाँ हैं। अगला पॉइंट है कि संपूरक मात्रक हैं, संपूरक मात्रक रेडियन और स्टेरेडियन होते हैं, ठीक, याद रखिएगा रेडियन और स्टेरेडियन संपूरक मात्रक कहलाते हैं। अब देखिए इसमें तीन कॉलम हैं और तीन कॉलम में इसकी मूल राशियों का नाम है, मूल मात्रक का नाम है और इसके संकेत, ठीक, यानी कि सिंबल्स दिए गए हैं। तो लंबाई का जो मूल मात्रक है, फंडामेंटल जो आपका यूनिट है लेंथ का, वो है मीटर और उसको स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। अगला पॉइंट देखिए इसमें क्या है, द्रव्यमान यानी कि मास, मास को जो यूनिट है वो है किलोग्राम और इसको केजी से डिनोट करते हैं। अगला पॉइंट है टाइम, समय, इसको सेकंड इसका यूनिट है और इसको स्मॉल एस से रिप्रेजेंट करते हैं। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या है, विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करंट, इसका जो यूनिट है वो एम्पियर है और इसको कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। अगला पॉइंट ताप यानी कि टेम्परेचर और इसको केल्विन इसका यूनिट है और इसको कैपिटल के से डिनोट करते हैं। अगला पॉइंट देखिए ज्योति तीव्रता यानी कि ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसका जो यूनिट है वो कैंडिला है और इसको स्मॉल सी डी से रिप्रेजेंट करते हैं। फिर पदार्थ का परिमाण है, इसका जो यूनिट है वो मोल है, इसको एम ओ एल से डिनोट किया जाता है, ठीक। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या है, क्या कह रहा है कि संपूरक राशियाँ, मात्रक और संकेत उसके दिए हुए हैं। तो कोण जैसा पहले मैंने बताया था इसका यूनिट है रेडियन और इसको आर ए डी से डिनोट किया जाता है या आर से डिनोट किया जाता है। फिर उसके बाद में घन कोण सॉलिड एंगल, इसका यूनिट है स्टेरेडियन, इसको एस आर से डिनोट किया जाता है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों क्या कह रहा है। अगला पॉइंट कह रहा है कि व्युत्पन्न राशियाँ क्या होती हैं यानी कि डिराइव्ड क्वांटिटीज़ क्या होती हैं। तो कह रहा है वे राशियाँ यानी कि वो क्वांटिटीज़ जो मूल राशियों यानी कि फंडामेंटल क्वांटिटीज़ की सहायता से, उसकी हेल्प से निकाली जाती हैं या प्राप्त होती हैं, व्युत्पन्न राशियाँ कहलाती हैं। जैसे एग्जाम्पल क्षेत्रफल, एरिया, चाल, स्पीड, आयतन, वॉल्यूम, घनत्व, डेंसिटी, त्वरण, एक्सेलरेशन, बल, फोर्स, कार्य, वर्क, संवेग, मोमेंटम, आवेग, इम्पल्स, शक्ति यानी कि पावर, ये सब एक्सेट्रा आदि जो है वो आपकी सारी की सारी डिराइव्ड क्वांटिटीज़ कहलाती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। आपको हमारा चैनल कैसा लगा आप लाइक लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें और राइट साइड का बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि नए वीडियो अपलोड होने पर नोटिफिकेशन मिलता रहे और इस वीडियो की सीक्वेंसिंग जारी रहेगी। Thank you.